हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? तो ये वीडियो अगेन सेमेस्टर वन वालों बच्चों के लिए सारी क्लासेस मैं डाल रहा हूँ यूट्यूब पे, आप सभी एंजॉय भी कर रहे हैं और कमेंट भी कर रहे हैं। अगेन मैं आप सभी बच्चों को कहना चाहूँगा कि सेमेस्टर वन BCom ऑनर्स वालों का date sheet थोड़ा बहुत रीशेड्यूल हुआ है, चेंज हुआ है। आज मैं क्लास ले रहा था तो काफ़ी बच्चों से पूछा तो उन्होंने रिएक्शन किया कि सर date sheet चेंज हो गया। मुझे लगा कि सेमेस्टर वन वाले बच्चे सारे अवेयर होंगे कि हमारा date sheet चेंज हो गया होगा, लेकिन काफ़ी बच्चे अवेयर नहीं है, तो इसलिए मैंने एक छोटी सी वीडियो बनाई। date sheet चेंज हो चुका है, कब कब का क्या date sheet है एक छोटे से आप जानना डाउनलोड कर ले चाहे शिक्षा धाम पे जाके, हमारा मेन चैनल आप सर्च मारेंगे शिक्षा धाम, यूट्यूब में डिस्क्रिप्शन में देते हैं, बट यूट्यूब के लिंक पता नहीं क्यों नहीं खुलते, तो थोड़ी सी दिक्कत रहती है। तो हमारा जो date sheet है जो बदला है, सबसे पहले मेजर बदलाव ढाई बजे से लेके साढ़े पाँच बजे तक आपका टाइम टेबल रहेगा, और ये सिर्फ और सिर्फ किसके लिए है मैं यहाँ पे दिखा भी देता हूँ। कहता है semester intimation March and April university revise date sheet BCom honours NEP UGC part one semester one के लिए है। टाइम टेबल आपका ये है, आपका school of open learning student only, ध्यान दीजिएगा school of open learning student only, सिर्फ और सिर्फ ये ओपन लर्निंग एसओएल वाले बच्चों के लिए, रेगुलर का नहीं है ये। पहला पेपर जो भी था, अब चार तारीख से आपके एग्जाम स्टार्ट है मैनेजमेंट प्रिंसिपल के, फिर ग्यारह तारीख को आपका है बिजनेस लॉ का, फिर बारह तारीख को आपका फाइनेंस फॉर एवरीवन और जो भी है, और फिर आपका एफए का अट्ठारह मार्च को चला गया है, तो आपके पास एक अच्छा टाइम बच गया है। तो ये था हमारा date sheet जिसके अंदर आपको दिया गया। और भी कुछ हमारे जैसे ऑनर्स के अंदर पच्चीस मार्च को भी है, सत्ताईस मार्च तक टोटल चलेगा पेपर। तो होपफुली आपको समझ में आ गया होगा, date sheet चेंज हो गया। जिसको ये date sheet चाहिए जाइए टेलीग्राम पे और टेलीग्राम ज्वाइन करके आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you so much, मिलते हैं हम इसी तरीके से किसी नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ।